नमस्कार दोस्तों, welcome to the viral media. दोस्तों, आज कल के वीडियो में हमने देखा था कि Goat farming का बिजनेस स्टार्ट कैसे करते हैं, उसको आगे कैसे ले जाते हैं। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे how to get a loan and subsidy for a goat farm. दोस्तों, जैसे कि आपको सबको पता है कि गोट फार्म का अगर आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो तो आप उसके लिए आपको सब्सिडी गवर्नमेंट की ओर से मिलती है। वो सब्सिडी कितनी होती है, कैसे ली जाती है, या फिर अगर आपको loan करना है तो कितने परसेंट का डाउन पेमेंट करना पड़ता है, कितने परसेंट का loan देता है, कौन loan देता है, नाबार्ड के थ्रू loan कैसे लेना होता है और कौन-कौन से बैंक के loan प्रोवाइड करते हैं, उसका इंटरेस्ट रेट क्या है, उसकी प्रोसीजर क्या है, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों Goat farming in India. यहाँ पे India is the largest producer of goat milk in the world and is ranked second for the production of goat meat, यानी कि दुनिया में दूसरा रैंक है गोट मीट के प्रोडक्शन में। Indian population of goat is estimated at one thirteen point five crore and which is spread across 24 breeds which are Indian indigenous to India. This means India's goat population account for 18% of the world population of goat. दूसरा, Goat farming जो इंडिया में कौन-कौन से स्टेट्स में होता है, जैसे कि कर्नाटका है, तेलंगाना है, आंध्रा है, महाराष्ट्र है, मध्य प्रदेश है, ओडिशा है, राजस्थान, बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल। इस ये सब, अ, स्टेट्स में Goat farming का जो है बहुत ज़्यादा, अ, लोग उसको Goat farming का स्टार्ट, अ, बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं। लेकिन ये जो स्टेट्स है उनके जो भी गवर्नमेंट्स है, this governments और the government of the states have announce various subsidy scheme in association with the local banks and NABARD to encourage farmer. यानी कि जो भी स्टेट्स है उनके गवर्नमेंट ने जो लोकल बैंक्स है और नाबार्ड के साथ मिलके ये जो Goat farming Business है उसके लिए सब्सिडी दी है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि ये नाबार्ड क्या है। Goat farm loan and NABARD. NABARD is National Bank for Agriculture and Rural Development and which is set up by RBI. NABARD क्या करता है कि जो भी जिनका भी income source, main income source agriculture है, उनको एग्रीकल्चर के रिलेटेड बिजनेस हो या एग्रीकल्चर में कुछ उनको क्रॉप्स लेना हो तो उसके लिए loan प्रोवाइड करता है। उसके अलावा loan के अलावा NABARD will help by help by providing subsidy loan scheme to rural people, यानी कि loan के साथ साथ कुछ जो लोन्स के हैं उन उस पर सब्सिडी भी वो प्रोवाइड करता है जो रूरल एरिया में रहते हैं और जिनका मेन इनकम एग्रीकल्चर है। अभी सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले एक रफ व्यू देखते हैं कि कितना खर्चा आता है और उसके ऊपर कितना loan लगेगा और वो कैसे लेना है। सपोज एक यहाँ पे, यहाँ पे दिया हुआ है कि सपोज मैं 50 गोट्स का फार्म स्टार्ट कर रहा हूँ तो उसका कैपिटल कॉस्ट, यहाँ पे मैंने एक कॉस्ट कंसिडर नहीं किया, लैंड का कॉस्ट अगर आप के पास खुद का फार्म है तो ही आप, अ, ऐसा मैंने कंसिडर किया है। तो यहाँ पे 50 गोट्स का जो कॉस्ट है, एक गोट का मैंने फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड के रुपए के हिसाब से एक गोट का कॉस्ट लगाया है, जो जाता है two lakh seventy five thousand total fifty goats का। और उसका शेड का सिक्सटी थाउजेंड गोडाउन उसको लगेगा, जो फीडर कटर है उसको लगाने के लिए, और कटर मिक्सर है, मशीन है, फीडर है, ये सब का जो कैपिटल कॉस्ट है वो वन टाइम कॉस्ट जो आप इसको बोल सकते हो वो है थ्री लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड। उसके अलावा यहाँ पे आपको रनिंग कॉस्ट भी पे करना पड़ता है। रनिंग कॉस्ट यानी कि हर साल में आपको जैसे कि लेबर है वो पर मंथ के हिसाब से फाइव थाउजेंड वो साल का, फूडर है, वैक्सीन है, इलेक्ट्रिसिटी, ट्रांसपोर्ट, ये सब का मिला के one lakh seventy two thousand and seven fifty rupees. और उसका जो टोटल कॉस्ट एक फिफ्टी गोट्स का अगर आपको फार्म स्टार्ट करना है तो उसका जो टोटल कॉस्ट जाता है एक्सक्लूडिंग आपका लैंड कॉस्ट, क्योंकि लैंड यहाँ पे कंसिडर नहीं किया है। अगर आपके पास लैंड नहीं है तो आप उसका भी कॉस्ट इसमें ऐड कर सकते हो और वैसा प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना के आप बैंक को सबमिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपका टोटल कॉस्ट है capital plus running five lakh twenty seven thousand and seven fifty rupees. तो उसमें से फिफ्टीन परसेंट ऑफ टोटल कॉस्ट आपको मैक्स डाउन पेमेंट करना पड़ेगा, जैसे कि एटी थाउजेंड रुपीज़, और एटी फाइव परसेंट आपका बैंक फाइनेंस होता है। अभी एटी फाइव परसेंट में से आपको सब्सिडी कितना मिलेगा और या फिर टोटल लोन में से आपको सब्सिडी कितना मिलेगा, तो सब्सिडी में vary from general category to reserve category, यानी कि जनरल ओपन कैटेगरी और रिजर्व कैटेगरी में थोड़ा वेरिएशन है। जैसे कि जो सब्सिडी है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट से लेकर थर्टी फाइव परसेंट तक आपको twenty five percent to thirty five percent of total cost, जो भी आपका प्रोजेक्ट का कॉस्ट है, यानी कि अगर आप प्रोजेक्ट कॉस्ट या जैसे कि हमने अभी देखा था फाइव लैक्स के ऊपर जो जा रहा था वो which includes shed, construction, feeder, cutter and all things. So twenty five से थर्टी फाइव परसेंट आपको उसका सब्सिडी मिलेगा। अभी जो आपका बचा हुआ एटी, एटी फाइव परसेंट का अमाउंट है उसको आपको लोन कैसे लेना है। सबसे पहले जब भी आप गोट फार्म बिजनेस के लिए रेडी हो उस समय आप यू हैव टू विजिट, आपको एक जो भी कमर्शियल बैंक, रूरल या कोऑपरेटिव बैंक है वहाँ पे जाके आपको इंक्वायरी करनी पड़ेगी कि जाके आपको वहाँ पे इंक्वायरी करना पड़ेगा कि आपके यहाँ पे Goat farming ke liye loan मिलता है या नहीं। अगर उनका आंसर एस है तो आप उनको इंक्वायरी कर सकते हैं कि उनका जो पास Goat farming loan के लिए एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप उनसे ले सकते हो। उसके बाद you have to fill that form, means आपको जो भी फॉर्म है वो कम्प्लीटली फिल करना है। Complete the application form with the assistance from the bank officer and prepare a brief project report which will submit to NABARD. यानी कि जो भी फॉर्म है वो आपको फिल करना है वो बैंक ऑफिसर के साथ बैठ के, और एक छोटा सा प्रोजेक्ट रिपोर्ट आपको लोन के एप्लीकेशन के लिए बनाना है और जो आपको आगे जाके नाबार्ड में सबमिट करना है। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है, once the application has report has been Application and report has been submitted, wait for few weeks for it to get approved. यानी कि जब भी आपने एप्लीकेशन सबमिट किया है तो आपको कुछ दिन लगेंगे उस लोन को अप्रूव करने के लिए, तब तक वेट करिए। उसी दौरान जो फोर्थ पॉइंट है, उसी दौरान वो बैंक का एक जो टेक्निकल ऑफिसर है आपके फार्म में आ सकता है, वो फार्म के पूरा देख, देख सकता है, इंस्पेक्शन कर सकता है और उसके बाद ये लोन सैंक्शन कर सकता है। और the loan borrower needs to pay ten to fifteen percent of the loan amount from his pocket. जैसे कि हमने स्टार्ट में देखा था, फिफ्टीन परसेंट आपको डाउन पेमेंट करना पड़ता है, while the remaining will be provided as a loan. उसके बाद एक बार आपका लोन सैंक्शन होता है तो आप वहाँ से पैसे ले सकते हो। लेकिन यहाँ पे एक एडवाइस है दोस्तों कि अगर जब भी आप लो Goat farming स्टार्ट कर रहे हो तो स्टार्टिंग में ज़्यादा नंबर से स्टार्ट ना करें। स्टार्टिंग में आप पंद्रह बीस ऐसे नंबर से स्टार्ट करें और जब भी आप उसमें एक्सपीरियंस होता है छः महीने एक साल बाद आप उस पर नंबर्स बढ़ा सकते हो, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। And if you are planning a large goat farm, you are eligible to get subsidized loan for purchase of land, construction of goat pens, machinery, milking. A detailed project report needs to be provided. और आपको अगर बड़ा गोट फार्म 200 300 गोट्स का स्टार्ट करना है तो उसके लिए आप, आप सब्सिडाइज लोन में लैंड, कंस्ट्रक्शन ये सब कॉस्ट डाल सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको एक पर्टिकुलर प्रॉपर रिजल्ट रिपोर्ट बनाना पड़ेगा। वो रिपोर्ट आपको नाबार्ड को सबमिट करना पड़ेगा। और नाबार्ड के अलावा और कौन-कौन से ऐसे बैंक है जो यहाँ पे लोन देते हैं, जैसे कि एक है State Bank of India, SBI, Industrial Development Bank of India, IDBI, Maharashtra bank आपको लोन देता है, O OBC, Oriental Bank of Commerce, Cooperative Bank, जो भी आपके यहाँ एरिया में लोकल या रूरल कोऑपरेटिव बैंक है उनसे आप जाके पूछताछ कर सकते हो और वहाँ से लोन ले सकते हो। उसके बाद है सिंडिकेट बैंक, और ये सारे बैंक में आपको लोन Goat farming के लिए लोन मिलेगा और वो भी सब्सिडाइज रेट में मिलेगा। तो सबसे पहले बात ये बॉटम लाइन आप यहाँ पे कह सकते हो कि it is easy to get a loan if you have prepared project report well and if you meet all technical parameters set by NABARD. इसका मीनिंग क्या है दोस्तों, आपका जो Goat farming का प्रोजेक्ट रिपोर्ट है वो बहुत अच्छे से आपको बनाना है, क्योंकि ऑन the बे जो भी प्रोजेक्ट रिपोर्ट है उसके बेस पे ही आपको जो भी लोन है वो सैंक्शन होने वाला है। तो आप जब भी प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना रहे हो तो बहुत अच्छे से उसमें हर एक कॉस्ट मेंशन करो और तकरीब बारीकी से मेंशन करो कि हर एक कॉस्ट में, हर एक चीज़ में कितना कितना पैसा लगता है। जैसे कि शेड है, गोट है, फीडिंग है, वैक्सीन है, सब चीज़ें उसमें इंक्लूड होनी चाहिए, कुछ भी चीज़ उसमें से बाहर नहीं निकलनी चाहिए। ये सारी चीज़ें इंक्लूड करके एक बड़ा, एक छोटा सा 25-30 पेज का प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाना है। और सबसे बड़ी बात, वो प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो है उसके जो सारे डेटा है, it should meet with all technical parameter set by NABARD. NABARD ने जो पैरामीटर सेट किए वो पैरामीटर आपके प्रोजेक्ट रिपोर्ट के साथ मैच होने चाहिए, तभी जाके आपका लोन बहुत इजीली सैंक्शन हो सकता है और आपको बहुत इजीली लोन मिल सकता है। तो इस तरीके से आप, आप प्रोसीजर फॉलो करोगे तो आपको एक Goat farming का बिजनेस विद इन 2 और 3 मंथ्स आप स्टार्ट कर सकते हो। उसके अलावा आपको स्टार्टिंग करने से पहले बहुत सारी जगह पे आपको ट्रेनिंग Goat farming का जो 5 डेज़ या 4 डेज़ ट्रेनिंग होता है उसको भी आप एक बार अटेंड कर लो तो आपको पता चलेगा कि उसके अंदर की बारीक की जो चीज़ें हैं उसमें एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, कैसे देखभाल करनी है, क्या-क्या घास खिलाना, तो सारा 5 डेज़ प्रोग्राम होता है या 3 डेज़ प्रोग्राम होता है, उसके अंदर सारी चीज़ें मेंशन की होती है। तो मेरी एक राय है दोस्तों कि जब भी आप स्टार्ट करना चाहते हो उससे पहले एक 3 या 5 दिन का ट्रेनिंग अटेंड कर लो, उसके बाद पूरी माही जानकारी लेने के बाद ही उसको लोन को अप्लाई करो और उसके बाद स्टार्ट करो। तो thank you for listening me and please don't forget to like and subscribe my channel the viral.